कश्मीर से लेकर कन्या कुमारी तक भारत में ऐसे कई शहर हैं, जो अपनी खूबसूरती से लोगों का दिल जीत लेते हैं। जब भी कहीं घूमने का प्लान बनता है, तो सबसे पहले लोग समय बचाने के लिए फ्लाइट की टिकट सर्च करते हैं। लेकिन क्या आपको पता है, भारत में कई ऐसे ट्रेन के रूट भी हैं, जिनकी तस्वीरें अगर आप देख लेंगे, तो आप फ्लाइट में सफर करना भूल जाएंगे। भारत में ऐसे कई रेलवे ट्रैक हैं, जो बेहत खूबसूरत जगों से होकर गुजरते हैं। कहीं से दिखते हैं समुद्र के नजारे, तो कहीं से दिखते हैं वर्फ के पहार, आज हम आपको ऐसे ऐसे रेलवे रूट्स के बारे में बताने वाले हैं, जहां का सफर आप पूरी जिन्दगी भूल नहीं पाएंगे। वीडियो आगे बढ़ाने से पहले आपसे एक ही अनुरोध है कि वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। नमबर पांच पे है मुंबई से गोवा, कोंकन रेलवे। मुंबई से गोवा के बीच का ये रूट खूबसूरत हरे भरे पहाडों, सुरंगों, पुलों, कई नदियों और जर्नों से होकर गुजरता है। सह्यादरी परवत माला और अरब सागर के किनारे से होकर गुजरने वाली ट्रेन का रूट सबसे सुन्दर है। ये रास्ता इतना सुन्दर है कि आप पूरे रास्ते प्रकृती की सुन्दरता को देखकर आश्चरिचकित हो जाएंगे। अगर आप इस रास्ते से ट्रेन का सफर कर रहे हैं तो अपना कैमरा ले जाना ना भूलें क्योंकि इस रूट पर हर कुछ सेकंड में फोटो लेने का मौका मिलता है। दूद सागर वाटरफॉल भी इसी रूट पर पड़ता है। यहां के आसपास का खूब सूरत नजारा देखते ही बनता है। ब्लॉक बस्तर फिल्म चेन्नई एक्स्प्रेस में भी इस वाटरफॉल का नजारा दिखाया गया है। इस विशाल जरने के बीच से गुजरती हुई ट्रेने इस जगह का नजारा ही बदल देती हैं। नमबर चार पे है जैसलमेर से जोदपूर रेलवे रूट। ये रेलवे रूट राजस्थान के थार रेगिस्तान के सूखे जंगल और बंजर भूमी से होकर गुजरता है। जैसा की हम जानते हैं भारत के हर एक शहर और राजे की अपनी अलग पहचान है। जैसलमेर से जोदपूर का रेल मार्ग भी ऐसी ही एक जगह है। जहां आपको बंजर रेगिस्तान, रेट के टीले, रेगिस्तानी वन्य जीवन और जनजातियों से भरपूर खूबसूरत नजारे देखने को मिलेंगे। जोदपूर से जैसलमेर का ये सफर डे जर्ट सफारी में घूमने जैसा है। ट्रेन से रेगिस्तान का नजारा वाकई शांदार होता है। जेरोफाइटिक पेर, उन्चे-उन्चे रेट के टीले, उन्ट और रेगिस्तानी बस्तियां एक कमाल का अनुभव कराती है। जैस काल का शिमला रूट से टॉइ ट्रेन से ट्रेवल करना ना भूले। हिमालियन क्वीन नाम की ये टॉइ ट्रेन नेरो गेज पर चलती है। पांच घंटे के इस सफर में आपको घने जंगल, गहरी घाटिया, जरने, चीर और देवदार के पेरों के अदभुत नजारे देख 96 किलोमीटर लंबा ये रेलवे रूट 102 सुरंगों और 82 पुलों से होकर गुजरता है। शिमला स्टेशन के ठीक नीचे मौल रोड स्थित है, जो अपनी खूबसूरत पुरानी इमारतों, दुकानों और रेस्टोरेंस के लिए प्रसिध है। साफ मौसम में आप दूर से ही बर्व से धकी चोटियों की जलक देख सकते हैं। कालका शिमला रेल लाइन को सबसे सुन्दर रेल रूट कहां जाता है। पूरे रस्ते आप भरपूर प्राकृतिक सुन्दरता का आनंद उठा सकते हैं। नमबर दो पे है मंदपम से रामेश्वरम रूट दुनिया की सब समुंदर के बीच से गुजरती हुई ट्रेन में जब आप ट्रेवल करेंगे तो आपके दिल की धरकने थम जाएंगी। रोमांचक होने के साथ साथ ये सफर बहुत खतरनाक भी है। इस रास्ते से यात्रा करने वाले हर मुसाफिर को ये डर रहता है कि कब कोई समुंदरी लहर ट्रेन को रेलवे ट्रैक से नीचे गिरा देगी। कभी कभी तो समुंदरी की लहर इस ट्रैक को पूरा पानी में डुबो देती है। 1914 से बना ये रेलवे ट्रैक काफी पुराना होने की वज़े से और भी खतरनाक हो गया है। पंबन आयरलैंड पर बना रामेश्वरम बहुत शांत और प्राकृतिक खूपसूर्ती से भरपूर है। ट्रेन से इस रूट की यात्रा में पूरे एक घंटे का समय लगता है जिस से चुनोती पून और खूपसूरत मार्ग है। कश्मीर को धर्ती का स्वर्ग कहा जाता है तो इस रेलवे रूट को स्वर्ग का द्वार कहा जा सकता है। इस रूट में आपको उन्चे-उन्चे माउंटेन पास, कई सुरंगे, बर्फ से धके पहार, चेनाब नदी और 700 से अधिक ब्रिज देखने को मिलेंगे। जम्मू से बारामूला का ये रूट कश्मीर घाटी के कई खूपसूरत शहरों से होकर गुजरता है और कश्मीरियों के जीवन की एक जलक पेश करता है। बर्फबारी के मौसम में तो नजारा और भी अधिक शानदार हो जाता है। करनी हो बोटिंग करनी हो या फिर मुगल गार्डन में तहलना हो शीनगर एक ऐसी जगह है जहां आप हर मोड पर प्रकृती की सुन्दरता का आनंद ले सकते हैं। अगर आप भी अपनी वेकेशन को स्पेशल बनाना चाहते हैं तो भारत के इन खूपसूरत रेलवे रूट को जरूर एक्स्प्लोर करें। दोस्तों आपको ये वीडियो कैसी लगी कमेंट में जरूर बताएं। साथ ही साथ वीडियो को शेयर और चैनल को सब्सक्राइब भी करें।